हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं आप सभी ठीक होंगे। और मैं रोहित प्राशर रोहित कुमार आपको फिर से एक बार अपने channel world of biology by RP sir में एक बार फिर से आपको स्वागत करता हूं। और आज भी मैं क्लास टेंथ का एक वीडियो LIFE PROCESS पर है। LIFE PROCESS के कुछ वीडियोस मैंने ऑलरेडी चैनल पे अपलोड कर दिया है और उसी सीरीज में आज हमारा एक छोटा सा टॉपिक NUTRITION है। NUTRITION की बातें आज हम लोग करेंगे। तो इसमें हम लोग मेनली NUTRITION क्या है, टाइप्स ऑफ NUTRITION क्या है, उनके क्या टाइप्स हैं, इसकी बात करेंगे। और इसमें जो भी चीज़ें इंक्लूड होंगी वो वन बाई वन हम लोग आने वाले सभी वीडियो में करते जाएंगे, ठीक है। तो आज हम लोग जो NUTRITION स्टार्ट कर रहे हैं, LIFE PROCESS का NUTRITION। इस NUTRITION में बच्चों, NUTRITION का मतलब होता है पोषण, कि पोषण क्या है, NUTRITION क्या है। तो NUTRITION कहता है procurement of nutrients is called NUTRITION। Procurement of nutrients is called NUTRITION। Procurement का मतलब होता है बच्चों लेना, टेक, टू टेक। प्रोक्योरमेंट का मतलब होता है टू टेक। अगर हम लोग कोई भी न्यूट्रिएंट्स खाते हैं तो उसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, NUTRITION बोलते हैं, ठीक है बच्चों। कि अगर हमने कोई भी न्यूट्रिएंट खाया, कुछ भी खाया, तो उसके अंदर आइदर कार्बोहाइड्रेट है, आइदर प्रोटीन है, आइदर विटामिन है, आइदर मिनरल है, ये सारा चीज़ उसके अंदर इंक्लूडेड है। सारा चीज़ भी हो सकता है या इनमें से कोई एक या दो या चार कुछ भी हो सकता है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, NUTRITION बोलेंगे। तो अगला क्वेश्चन उठता है कि NUTRITION क्या है। तो NUTRITION कहने का मतलब होता है बच्चों, the biomolecule required by our body is called nutrients. मतलब हमारे बॉडी के द्वारा जो बायोमोलिक्यूल रिक्वायर्ड होता है, क्यों रिक्वायर्ड होता है, टू सस्टेन आवर लाइफ। हमें जिंदा रखने के लिए जिस बायोमोलिक्यूल की आवश्यकता होती है उसी बायोमोलिक्यूल को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, न्यूट्रिएंट्स बोलते हैं, ठीक है। उसी बायोमोलिक्यूल को हम लोग न्यूट्रिएंट्स बोलते हैं। और ये न्यूट्रिएंट्स की बात करते हैं बच्चों, तो ये न्यूट्रिएंट्स के टाइप्स की बात करते हैं, तो ये न्यूट्रिएंट्स होता क्या है, तो मैंने अभी जस्ट बताया कि बायोमोलिक्यूल, ये न्यूट्रिएंट्स क्या है, बायोमोलिक्यूल है जो रिक्वायर्ड होता है कैसे, हमारे बॉडी के द्वारा, ठीक है। ये बायोमोलिक्यूल हमारे बॉडी के द्वारा रिक्वायर्ड होता है और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूट्रिएंट बो-, न्यूट्रिएंट्स बोलते हैं। तो इस न्यूट्रिएंट्स की बात करते हैं बच्चों, तो टाइप्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स, कि न्यूट्रिएंट्स कितने तरीके के होते हैं, तो प्रोटीन है, फैट है, कार्बोहाइड्रेट है, विटामिन्स है, मिनरल्स है, डाइटरी फाइबर्स है। तो ये सारा कुछ न्यूट्रिएंट्स के ग्रुप में आता है। सपोज कीजिए हमने रोटी खाया, हमने चावल खाया, हमने, अ, अपने खाने में ऑयल को शामिल किया, हमने अपने खाने में घी को शामिल किया, तो ऑल these things, ये सब में या तो फैट है, या तो प्रोटीन है, या तो कार्बोहाइड्रेट है, या तो विटामिन है, या तो मिनरल्स है, ये सारे चीज़ को हम लोग इसमें इन्वॉल्व करके बच्चों ये हम लोग बना सकते हैं कि ये टाइप्स ऑफ न्यूट्रिएंट आते हैं। जनरली टाइप्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स की बात करते हैं तो ये पांच आते हैं, जिसमें protein, fat, carbohydrate, vitamin, mineral और एक और होता है डाइटरी फाइबर्स। ठीक है, तो ये सारा कुछ इसमें आता है। उसके बाद हम लोग NUTRITION की बात करते हैं बच्चों, तो NUTRITION में टाइप्स ऑफ NUTRITION की बात करते हैं। तो टाइप्स ऑफ NUTRITION में बच्चों दो टाइप्स होते हैं NUTRITION के। NUTRITION के दो टाइप्स होते हैं। कौन-कौन सा NUTRITION का टाइप्स होता है? ऑटोट्रॉपिक और हेट्रोट्रॉपिक। ठीक है, ऑटोट्रॉपिक और हेट्रोट्रॉपिक। एनसीईआरटी बुक को इसको देखिए बच्चों, मैं अक्सर यही कहता हूँ, मैं अक्सर यही कहता हूँ बच्चों कि एनसीईआरटी बुक को अच्छे से देखिए। एनसीईआरटी बुक को जितने अच्छे से देखिएगा उतना अच्छा आपका कंटेंट डेवलप होगा, उतना अच्छा आप अपने एग्जामिनेशन में कहेंगे, एग्जामिनेशन में अच्छे से आप कॉपी को लिख करके आएंगे। देखिए कहता है ना कि ना पूछो मेरी मंजिल कहाँ है, ना पूछो मेरी मंजिल कहाँ है, अभी तो सफ़र का इरादा किया है, अभी तो सफ़र का इरादा किया है, ना हारूंगा हौसला उम्र भर, ना हारूंगा हौसला उम्र भर, ये मैंने खुद से वादा किया है। तो दे-, देखो इस, ये जो मैंने भी बोला बच्चों, जो बात मैंने बोला बच्चों, उस बात को आप अपने ऊपर अमल कीजिए। अगर आप अपने में सेल्फ मोटिवेटेड रहिएगा बच्चों तो एनसीईआरटी बुक क्या उससे और भी जो दूसरी बुक्स हैं वैसे वैसी उन सारी बुक्स को आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ठीक है, तो अभी हम लोग क्या बोल रहे थे कि टाइप्स ऑफ NUTRITION में हमने बताया ऑटोट्रॉपिक NUTRITION, हेट्रोट्रॉपिक NUTRITION। तो ऑटोट्रॉपिक NUTRITION क्या होता है, हेट्रोट्रॉपिक NUTRITION क्या होता है, ये सारा कुछ हम लोग इस वीडियो में अभी करने वाले हैं। अगर हमारे पेज पे आप नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारा वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए और प्लीज़ जिनको ज़रूरत है उन तक इस चीज़ को पहुंचाइए, वीडियो को पहुंचाइए। अगर आपको कोई दिक्कत है तो प्लीज़, दिक्कत है तो कमेंट में बताइए क्या प्रॉब्लम आ रहा है, वीडियो कैसा लग रहा है, ये सारी बातें आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। तो बच्चों अभी हम जो करने वाले हैं नेक्स्ट पार्ट इसमें वो करने वाले हैं ऑटोट्रॉपिक NUTRITION। ये हमारा ऑटोट्रॉपिक NUTRITION अभी स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग। ऑटोट्रॉपिक NUTRITION क्या होता है बच्चों, तो ऑटोट्रॉपिक NUTRITION की बात करते हैं बच्चों, तो ऑटोट्रॉपिक NUTRITION, ऑटोट्रॉपिक NUTRITION, तो ऑटोट्रॉपिक NUTRITION में देखिए बच्चों की ऑटोट्रॉपिक दो शब्द से मिलकर के बना हुआ, एक शब्द है ऑटो, फर्स्ट शब्द, first letter is auto and second letter is tropic. Auto means होता है सेल्फ, ऑटो मीन्स होता है सेल्फ और ट्रॉपिक का मतलब होता है टू सिंथेसिस और टू प्रिपेयर। सिंथेसिस का मतलब हम लोग कहते हैं टू प्रिपेयर, ठीक है, और ऑटो का मतलब सेल्फ, यानी कि वह ऑर्गेनिज्म या वह टाइप्स ऑफ NUTRITION जिसमें कि ऑर्गेनिज्म अपना भोजन खुद बनाते हैं। अगर मान लीजिए कोई भी ऑर्गेनिज्म है वो अपना भोजन खुद बना रहे हैं तो then this is called autotrophic NUTRITION या स्वयं पोषीय पोषण, इसको हम लोग बोल सकते हैं स्वयं पोषीय पोषण, ठीक है। तो ऑटोट्रॉपिक NUTRITION मतलब जो अपना ऑर्गेनिज्म अपना भोजन खुद बना रहे हैं, तो it is a type of NUTRITION। इसमें आप डिफिनेशन लिख सकते हैं बच्चों कि it is a type of NUTRITION, it is a type of, it is a type of NUTRITION in which, in which organisms, in which organisms prepare their own food, prepare their own food, जिसमें कि ऑर्गेनिज्म अपना भोजन क्या करते हैं, खुद बनाते हैं, ठीक है। इसके एग्जाम्पल्स क्या-क्या होंगे, इसमें देखिए अभी डिफिनेशन मैंने क्या-क्या लिखा, मैंने लिखा कि it is a type of NUTRITION, NUTRITION का वह प्रकार बच्चों, NUTRITION का वह टाइप्स, वह काइंड जिसमें क्या हो रहा है कि ऑर्गेनिज्म, इन विच ऑर्गेनिजम्स, जंतु क्या कर रहे हैं, अपना भोजन खुद बना रहे हैं। कैसे बना रहे हैं वो अभी हम लेटर ऑन डिस्कस करेंगे। तो इसमें वो अपना भोजन खुद बना रहे हैं, ठीक है। बनाने के लिए उन्हें अलग-अलग चीज़ों की आवश्यकता होती है। जैसे घर में मम्मी खाना बनाती है या दीदी खाना बनाती है तो हमें अलग-अलग रॉ मटेरियल की आवश्यकता होती है। आलू, प्याज, बैगन, मूली सब्जी बना रहे हैं तो ये सब की चीज़ों की आवश्यकता है। चावल बना रहे हैं, रोटी बना रहे हैं, तो अलग-अलग चीज़ों की आवश्यकता होती है। उसी प्रकार से यहाँ भी जो ऑटोट्रॉपिक NUTRITION है बच्चों, इसमें भी अलग-अलग मटेरियल की आवश्यकता होगी खाना बनाने के लिए, ठीक है। तो इसमें ऑर्गेनिज्म मेनली क्या कर रहे हैं कि अपना भोजन वो खुद बना रहे हैं। तो इसके एग्जाम्पल्स क्या-क्या होंगे, ग्रीन प्लांट्स। इसके सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है ग्रीन प्लांट्स। ग्रीन प्लांट्स अपना भोजन खुद बनाते हैं by the process of photosynthesis. प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा, आ, जीव जंतु या जीव जंतु बोले या पादप बोले यानी प्लांट बोले, तो प्लांट्स में क्या हो रहा है बच्चों कि प्लांट्स में प्लांट सेल्स जो है वो अपना भोजन खुद बना रहे हैं, ठीक है। वो अपना भोजन क्या कर रहे हैं, खुद बना रहे हैं अलग-अलग प्रोसेसेस के द्वारा। वो अलग प्रोसेस क्या, फोटोसिंथेसिस है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा बच्चों वो क्या कर रहे हैं, अपना भोजन खुद बना रहे हैं, ठीक है। तो वो अपना भोजन मतलब फोटोसिंथेसिस के लिए भी जो बेसिक क्राइटेरिया है कि वो अपना भोजन कैसे बनाएँगे या ऑटोट्रॉपिक NUTRITION कैसे होगा, तो उसके लिए बच्चों यहाँ पे लिखते हैं हम लोग। नेक्स्ट पॉइंट जो हम लोग लिखते हैं बच्चों वो ये है कि फैक्टर इसेंशियल फॉर फोटोसिंथेसिस या ऑटोट्रॉपिक NUTRITION, कि कौन-कौन से फैक्टर इसेंशियल है ऑटोट्रॉपिक NUTRITION के लिए। तो factors essential for photosynthesis, sorry autotrophic NUTRITION हम लोग लिखते हैं अभी, कौन कौन से फैक्टर इंपॉर्टेंट है ऑटोट्रॉपिक NTRITION के लिए बच्चों? तो पहला है CO2, carbon dioxide, दूसरा है H2O, दूसरा है H2O, तीसरा है कार्बन, अ, पहला कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा H2O, और तीसरा जो आपका होगा बच्चा सनलाइट होगा। तीसरा जो होगा बच्चों वो होगा सनलाइट, और चौथा जो होगा वो होगा क्लोरोफिल। क्लोरोफिल देखिए इसमें हर एक का रोल है। ये चार फैक्टर्स इंपॉर्टेंट है बच्चों ऑटोट्रॉपिक NTRITION होने के लिए कि कोई भी ऑर्गेनिज्म खाना बनाएगा। जैसे मैंने अभी जस्ट आपको एग्जांपल के फॉर्म में बताया कि कोई भी अपने घरों में खाना बन रहा है, हम लोग के घरों में खाना बन रहा है, तो उसके लिए भी बहुत बेसिक चीज़ की आवश्यकता हो रही है। तो वो बेसिक चीज़ ठीक है खाना बनाने के लिए इंपॉर्टेंट है। तो वैसे ही ऑटोट्रॉपिक NTRITION को कंप्लीट करवाने के लिए भी चार चीज़ों की आवश्यकता होती है। पहला क्या है बच्चों? तो पहला है CO2, पहला है कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा है वाटर, तीसरा है सनलाइट, चौथा है क्लोरोफिल। वाटर का क्या, सनलाइट का क्या रोल है या क्लोरोफिल का क्या रोल है? तो क्लोरोफिल क्या होता है? तो क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है क्लोरोप्लास्ट के अंदर। क्लोरोप्लास्ट क्या है? तो प्लास्टिड एक सेल ऑर्गेनेल होता है, ठीक है। सेल की बात करते हैं, नाइन्थ क्लास में थोड़ा सा एंट्री लेते हैं। तो सेल में क्या होता है? प्लास्टिड होता है जो कि सेल ऑर्गेनेल है। ये प्लास्टिड तीन तरीके के होता है, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट, लिकोप्लास्ट। तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या होता है बच्चों? क्लोरोफिल होता है। ये क्लोरोफिल क्या करता है? ग्रीन कलर का पिगमेंट है। इसकी वजह से सभी सेल्स के जो, सॉरी, सभी प्लांट्स के पत्ते जो हैं ग्रीन है, कुछ के रेड भी होते हैं, कुछ के आपके, अ, रे-, रेड कलर का है, कुछ का येलो कलर का है। तो सब में अलग-अलग पिगमेंट है। जैंथोफिल, क्लोरोफिल अलग-अलग टाइप्स के क्लोरोफिल होते हैं। क्लोरोफिल ए है, क्लोरोफिल बी है, क्लोरोफिल एक्स है, क्लोरोफिल वाई है। तो अलग-अलग तरीके के क्लोरोफिल हैं और सारे क्लोरोफिल अलग-अलग तरीके के कलर्स को भी कंटेन करते हैं। कैरोटिनॉइड्स है, जैंथोफिल्स है, ठीक है, ये सारा कुछ क्लोरोफिल के ग्रुप में ही आता है बच्चों। तो क्लोरोफिल क्या कर रहा है? इसका एक ही काम है, एक ही मोटो है, just to trap the sunlight. Sunlight को ट्रैप करने का काम किसका है? क्लोरोफिल है। अब एटमॉस्फेयर में सनलाइट प्रेजेंट है, सनलाइट को पकड़ने का, खींचने का काम कौन करेगा? क्लोरोफिल करेगा। क्लोरोफिल उसको खींच के लाएगा, ट्रैप करेगा और ट्रैप करके किसको देगा? सेल्स को देगा। All green parts of plant cell, या जितने भी प्लांट सेल हैं उनमें जो भी जितने भी ग्रीन पार्ट्स हैं उस सारे ग्रीन पार्ट्स में क्या हो रहा है कि कंप्लीट आपका फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस, ऑटोट्रॉपिक NTRITION का प्रोसेस हो रहा है। और CO2 क्या करते हैं बच्चों? CO2 ले करके उस फोटोसिंथेसिस में CO2 को तोड़ा जाता है कार्बन और ऑक्सीजन में, स्प्लिटिंग ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स होता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में। जब हम लोग मैकेनिज्म फोटोसिंथेसिस की बात करेंगे, इसके बाद अगला वीडियो आपका फोटोसिंथेसिस का ही होने वाला है, तो आ, उस वीडियो को भी देखिएगा अच्छे से। तो इसमें आपको वहाँ पे हम लोग और डिटेल करेंगे इसके बारे में, ठीक है, कि ऑटोट्रॉपिक NTRITION में ये चार फैक्टर इंपॉर्टेंट होते हैं। और टाइप्स की बात करते हैं ऑटोट्रॉपिक NTRITION की बच्चों, तो आपके सिलेबस में टाइप्स नहीं है। ऐसे दो तरीके का ऑटोट्रॉपिक NTRITION होता है, तीन तरीके का भी आप बोल सकते हैं, facultative autotrophic NTRITION, Obligate autotrophic nutrition, chemo autotrophic nutrition, light autotrophic nutrition, ठीक है, ये सारा कुछ टाइप्स है इसके। तो टाइप्स आपको नहीं पढ़ना है, आपके एनसीईआरटी बुक में टाइप्स का कहीं कोई डिस्कशन नहीं किया गया है। इसके बाद बच्चों हम लोग स्टार्ट करते हैं अभी नेक्स्ट पार्ट हेट्रोट्रॉपिक NTRITION। अभी जो नेक्स्ट पार्ट हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं बच्चों, वो स्टार्ट कर रहे हैं हेट्रोट्रॉपिक NTRITION। देखिए बच्चों, आपको अभी, अभी आपका जितना पीक आवर है ना, इस पीक आवर में बच्चों आपको अपने आप को बचाना है। कहने का मतलब कि अपने आप को बहुत सारा इन्वायरमेंट में बहुत सारा आपको ऐसा ऐसा फैक्टर अवेलेबल है बच्चों, आपको डिस्टर्ब करने के लिए, आपको स्ट्रेस में डालने के लिए। कुछ दिन पहले एक्चुअली एक बच्चा ने मुझे फ़ोन किया, मैसेज किया था कि सर वैलेंटाइंस डे का वीक चल रहा है, कैसे पढ़े, डिस्टर्ब हो जा रहे हैं। तो मैं उनके लिए एक ही बात कहता हूँ कि बच के रहना इश्क से, बच के रहना इश्क से, तेरा सब कुछ मिटा देगा, तू चीज़ क्या है तेरी राख तक को जला देगा। तो बाबू ये सब फैक्टर से आप बचिए, ये सब जो आलतू फालतू फैक्टर है, इन सारे फैक्टर से अपने आप को बचाइए। और इस टाइम तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको अपने फैक्टर से, अपने आप को इन सभी फैक्टरों से बचाना। तो अभी हम लोग हेट्रोट्रॉपिक NTRITION की बात कर रहे हैं बच्चों, तो हेट्रोट्रॉपिक NTRITION क्या होता है? तो जस्ट ऑटोट्रॉपिक NTRITION का ही हेट्रोट्रॉपिक NTRITION होता है, जस्ट कंप्लीट अपोजिट होता है ऑटोट्रॉपिक NTRITION। ऑटोट्रॉपिक NTRITION का जस्ट कंप्लीट उल्टा है heterotrophic NTRITION। Heterotrophic NTRITION, heterotrophic NTRITION में होता क्या है बच्चों? तो हेट्रोट्रॉपिक NTRITION भी देखिए दो लेटर से मिलकर बना हुआ है, हेट्रो एंड ट्रॉपिक। हेट्रो का मतलब क्या होता है? तो हेट्रो का मतलब हो गया डिपेंड, हेट्रो का मतलब कह सकते हैं डिपेंड, और ट्रॉपिक का मतलब टू प्रिपेयर। जैसे ट्रॉपिक आपका ऑटो में था तो ऑटो में, ऑटोट्रॉपिक में था तो ट्रॉपिक वहां भी प्रिपेयर, यहां भी प्रिपेयर बनाना। यानी कि हेट्रोट्रॉपिक NTRITION पोषण का वह प्रकार, NTRITION का वह प्रकार जिसमें क्या हो रहा है कि ऑर्गेनिज्म अपने भोजन के लिए दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड है। आइदर वो ऑर्गेनिज्म प्लांट हो, आइदर वो ऑर्गेनिज्म एनिमल हो, उस पे हम लोग, जैसे हम लोग की बात करते हैं ह्यूमन बींग्स की, तो ह्यूमन बींग्स क्या है, अपने खाना के लिए, रॉ मटेरियल के लिए। जैसे रॉ मटेरियल हमें क्या-क्या यूज हो सकता है, तो रॉ मटेरियल हम यूज कर सकते हैं, क्या-क्या यूज कर सकते हैं, तो हम यूज कर सकते हैं चावल, दाल, गेहूं, ये सारा कुछ क्या प्लांट प्रोडक्ट है। ऑयल्स, ऑयल्स जो आपका मस्टर्ड सीड से मिल रहा है, अलग-अलग ग्राउंड नट ऑयल्स हैं, तो आलमंड्स ऑयल हैं, ठीक है। ये सारा जो तेल ऑयल्स हैं, फैट्स हैं, ये फैट्स की बात करते हैं तो एनिमल से मिलता है, ऑयल्स की बात करते हैं तो ऑयल्स हमें प्लांट से मिलता है। एनिमल पे हम लोग कैसे डिपेंड है, रेड मीट के लिए, एग के लिए, फिश के लिए, ठीक है, मिल्क के लिए, ये सारे चीज़ों पे हम कहीं ना कहीं दूसरे चीज़ों पर कहोगे कि सर आदमी तो अपना खाना खुद बनाता है तो हम लोग तो ऑटोट्रॉपिक होने चाहिए। नहीं, बिल्कुल नहीं, हम लोग ऑटोट्रॉपिक नहीं, हम लोग सिर्फ क्या कर रहे हैं, मोड ऑफ NTRITION को बदल रहे हैं कि खाने को टेस्ट लाने के लिए। जैसे आदि मानव थे तो आदि मानव लोग क्या करते थे, एंशिएंट मैन सब क्या करते थे, कच्चा भी खाते थे, तो उन्हें वो टेस्ट नहीं मिलता था। हमने क्या किया, उसके ऊपर नमक लगा के, मिर्च लगा के, तेल लगा करके, अलग-अलग चीज़ों को यूज करके उस खाने को टेस्टी बनाया, उस रॉ मटेरियल को कुक करके, कुक करके ताकि वेल डाइजेशन हो सके, किसी प्रकार का कोई डिजीज नहीं हो सके, उसके लिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो हेटेरोट्रॉपिक NUTRITION दो प्रकार का यहाँ पे होता है बच्चों। हेटेरोट्रॉपिक NUTRITION में हम लोग बात किए कि वैसा NUTRITION जिसमें ऑर्गेनिज्म अपना क्या कर रहा है, भोजन के लिए दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड है, ठीक है, अपने भोजन के लिए दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड है। हेटेरोट्रॉपिक NUTRITION की टाइप्स की बात करते हैं बच्चों, तो इसके तीन टाइप्स होते हैं। पहला टाइप्स होता है पारासिटिक NUTRITION, पारासिटिक NUTRITION. दूसरा टाइप्स होता है सैप्रोफिटिक NUTRITION, दूसरा होता है सैप्रोफिटिक NUTRITION. तीसरा होता है बच्चों होलोजोइक NUTRITION, जो हम लोग करते हैं होलोजोइक NUTRITION। पारासिटिक NUTRITION की बात करते हैं तो parasitic NUTRITION is a type of heterotrophic NUTRITION in which one organism is mutually benefited while other is mutually harmed. जैसे आपके सर में जू प्रेजेंट है, है ना, जू जिसको हम लोग ढीला बोलते हैं, तो वो जू क्या कर रहा है, आपके सर से खून पी रहा है, आपके बॉडी का खून वो चूस रहा है। उसको फायदा क्या है, उसको फायदा है कि खाने को खाना मिल रहा है, मतलब खून मिल रहा है उसको। उसके साथ साथ हमारा बाल, हमारे सर के अंदर उसको घर मिल रहा है, तो इसमें वो बेनिफिटेड है, वो प्लस में है, आप माइनस में, आपका खून जा रहा है, बदले में क्या मिल रहा है, इचिंग मिल रहा है, खुजली मिल रहा है, आप झूठ मूठ का सर खुजला रहे हो, तो वो क्या है, आपको म्यूचुअली हार्म्ड हो रहा है, आपका खून भी जा रहा है और खुजली भी मिल रहा है, लेकिन बदले में उस जू को क्या मिल रहा है, घर मिल रहा है रहने के लिए और खाना मिल रहा है, ठीक है। तो एक और इसमें एग्जाम्पल आप कह सकते हैं कस्कूटा। आपको अगर एग्जाम्पल पूछे तो एग्जाम में तो आप लिख सकते हैं कस्कूटा अमरलती, अमरतत्व का वरदान उसे प्राप्त है। अमरतत्व कहने का मतलब जो कभी मरे नहीं। जैसे बरगद के पेड़ पर देखिए कि बहुत सारा लत्तर लटका हुआ है, तो वो कस्कूटा है, ठीक है। वो क्या करता है, वो प्लांट को जो NUTRITION चाहिए वो NUTRITION प्लांट खाना बना लिया, अब प्लांट का NUTRITION वो छीन लेता है, अपने ले लेता है NUTRITION, बदले में रहने के लिए पूरा बरगद का पेड़ उसे मिल गया है, वहाँ पे वो सर्वाइव कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हेटेरोट्रॉपिक NUTRITION के पारासिटिक NUTRITION को हम लोग समझ सकते हैं। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल, जैसे जानवरों के शरीर में, अ, आपका प्रेजेंट है एक इंसेक्ट, एक कह सकते हो कि एक इंसेक्ट प्रेजेंट होता है, वो क्या करता है, जानवरों का खून पीता है, जानवर का शरीर में उसको रहने के लिए घर मिल जाता है, ठीक है। और जैसे और कर सकते हो ब्लड सकर जिसको हम लोग कहते हैं, है ना, चिमोकन जिसको हम लोग बोलते हैं, तो ये सारा कुछ पारासिटिक NUTRITION में आता है। सैप्रोफिटिक NUTRITION, सैप्रोफिटिक NUTRITION सड़े गले चीज़ों से नाइट्रोजन की प्राप्ति करता है, मतलब वैसा NUTRITION का टाइप, हेटेरोट्रॉपिक NUTRITION का वह टाइप जिसमें ऑर्गेनिज्म क्या कर रहा है, दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड है। कैसे, तो सड़े गले चीज़ों के लिए, जैसे पुआल हो गया या जिस जो सेलुलोजिक कंपाउंड है वो जब सड़ता है तो उस वहाँ पर नाइट्रोजन ज़्यादा मिल रहा है, तो नाइट्रोजन जब ज़्यादा मिल रहा है बच्चों तो वहाँ पे ऑटोमेटिकली फंगस ग्रो करता है, दैट इज फंगी ग्रो करता है, मशरूम, मशरूम आप खाए होगे तो ये मशरूम क्या फंगस का है, ये कैसा NTRITION करके ग्रो हुआ है, सैप्रोफिटिक NTRITION करके, ठीक है। तो सैप्रोफिटिक NTRITION में कहता है it is a type of heterotrophic nutrition in which organism depend on other organism on dead and decaying parts. Dead सड़े गले चीज़ों पे वो अपना सर्वाइवल करता है, उसी से वो अपना NTRITION लेता है। इसके बाद आता है होलोजोइक NTRITION। तो होलोजोइक NTRITION जो हम लोग कर रहे हैं, मतलब holozoic nutrition is a type of heterotrophic nutrition in which organism depend on solid complex food which is going to digested and just assimilated and absorption in our body, absorbed in our body, assimilated in our body, ठीक है। यानी कि होलोजोइक NTRITION में वह NTRITION का प्रकार जिसमें ऑर्गेनिज्म क्या कर रहा है कि कंप्लीट ठोस पर, ठोस पदार्थ पे अपना अवेलेबल कर रहा है, ठोस पदार्थ पे अपना सारा काम कर रहा है, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं बच्चों, इसके बाद हम लोग इसमें बात करते हैं होलोजोइक NTRITION में बच्चों, तो होलोजोइक NTRITION में, आ, सेप्रो, होलोजोइक NTRITION में पांच प्रकार से होता है। पहला आपका इंजेशन होता है, दूसरा आपका डाइजेशन होता है, तीसरा आपका एसिमिल-, एब्जॉर्प्शन होता है, और तीसरा चौथा आपका एब्जॉर्प्शन होता है, एसिमिलेशन होता है, और पांचवा जो होता है आपका इजेशन होता है, यानी एक्सक्रीशन होता है। तो इन पांच स्टेप्स में आपका, इन पांच स्टेप्स में आपका होलोजोइक NTRITION कंप्लीट होता है। देखिए बच्चों, इस प्रकार से आपका NTRITION का जो पार्ट है कंप्लीट हुआ, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, और जिनको ज़रूरत है उनको इस वीडियो को लिंक शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। Thank you.